Welcome student, आज हम बात करेंगे KGMU BSc nursing admission के बारे में। काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ से हमें कमेंट कर रहे थे कि sir KGMU BSc nursing के बारे में बताओ, इसके फॉर्म कब निकलेंगे। तो सबसे पहले स्टूडेंट, ये काफ़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है इंडिया की। अगर यहाँ से कोई bsc nursing करता है तो उसकी गवर्नमेंट जॉब है निश्चित है। तो आपको यहाँ से bsc nursing करनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर bsc nursing के फॉर्म कब निकलेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म कब निकलेंगे और एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है, सबकी बात करेंगे। इससे पहले जो स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें ताकि ऐसे नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी से रिलेटेड खबरें आपको मिलती रहती है। तो चलिए बात करते हैं kgmu के बारे में। जैसा कि हमने बताया कि स्टूडेंट, यह काफ़ी पुरानी यूनिवर्सिटी है, 1905 से यह यूनिवर्सिटी चल रही है। यहाँ पर अगर आपने bsc nursing में एडमिशन ले लिया तो समझो आपकी गवर्नमेंट जो नौकरी है वो पक्की है। तो चलिए बात करते हैं kgmu के बारे में। यह देखिए, चलिए यहाँ पर बात करते हैं। काफ़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर यह काफ़ी कोर्स कराती है, जैसे एमबीबीएस हो गया, बीडीएस हो गया, काफ़ी बड़े बड़े कोर्स यहाँ पर करवाए जाते हैं। ये आप देख सकते हो kgmu के बारे में। यह देखिए, आनंदी पटेल इसके चांसलर हैं, जबकि विपिन पुरी इसके वाइस चांसलर है। चलिए नीचे देख सकते हैं इनके बारे में। नीचे यहाँ पर दिया गया कौन कौन सी किस प्रकार से यहाँ पर मैनेजमेंट होता है। अच्छा, पूरी बात करेंगे, इसकी फीस क्या रहने वाली है, इसमें फॉर्म कब अप्लाई होंगे। तो चलिए बात करते हैं। यहाँ पर इसके बारे में देख सकता है व्यवस्था के बारे में, यहाँ पर किस प्रकार की फैसिलिटीज़ है। देखिए हॉस्पिटल पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे मैनेजमेंट है, हॉस्पिटल दिखा रखा है। दूसरे में ये डेंटल वाला दिखा रखा है, क्लिनिक किस प्रकार से काफ़ी अच्छी व्यवस्था है। यदि आप यहाँ पर आपका गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन होता है तो समझो आपकी जो गवर्नमेंट जॉब है वो पक्की है, गारंटी। यहाँ पर देख सकते हो लाइब्रेरी की किस प्रकार व्यवस्था है और गेस्ट हाउस की किस प्रकार व्यवस्था है। तो यहाँ पर काफ़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है, आपको यहाँ पर अप्लाई अवश्य करना चाहिए bsc nursing यदि आप कर रहे हो तो। यहाँ पर देखिए काफ़ी बड़े कोर्स करवाती है, जैसे एमबीबीएस हो गया, बीडीएस हो गया, bsc nursing हो गया। यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स भी है करवाती है। तो चलिए बात करते हैं bsc nursing में इसके फॉर्म कब निकलेंगे और कब इसके अब फॉर्म है वो एग्ज़ाम होगी। तो चलिए बात करते हैं स्टूडेंट। ये देख सकते हो हमारी टीम के द्वारा पूरा चार्ट बना लिया गया है KGMU BSc nursing entrance exam 2021। तो चलिए रीड कर लेते हैं कब फॉर्म निकलेंगे। सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में दे रखा है, इसमें एप्लीकेशन फॉर्म निकलेंगे मिड सितंबर, इसकी एक्सपेक्टेड डेट है 10 से 20 सितंबर के मध्य इसके फॉर्म निकलने के चांस है।
इसके बाद एडमिट कार्ड की डेट देख लेते हैं, 25 अक्टूबर के लगभग इसके एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिए जाएंगे। तो इसके फॉर्म अप्लाई होने में लगभग 15-20 दिन का समय है। अभी इसके एग्ज़ाम डेट की बात करें तो मिड नवंबर में इसकी एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकती है, 15 या 20 नवंबर के आसपास। तो आपके पास काफ़ी समय है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। कॉलेज अलॉटमेंट की बात करें तो लगभग दिसंबर में आपकी कॉलेज है वो अलॉटमेंट हो जाएगी, काउंसलिंग के द्वारा कॉलेज प्रोवाइड करवा दी जाएगी। इसके एग्ज़ाम पैटर्न की अगर हम बात करें तो एग्ज़ाम वो है वो ऑफलाइन मोड में होता है इसका, यानी कि ओ एम आर सीट के द्वारा इसका एग्ज़ाम होता है। एक साल में एक बार कंडक्ट होता है और स्टेट लेवल का एग्ज़ाम है। कुल सीटों की बात करें तो इसमें कुल 380 सीट है, 380 सीट। आपको कोशिश करनी है कि 380 सीट में आपकी एक सीट पक्की हो। नर्सिंग कॉलेज, कुल 7 नर्सिंग कॉलेज आती हैं इस यूनिवर्सिटी के अंतर्गत, काफ़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है। पेपर लैंग्वेज की बात करें तो इसमें इंग्लिश लैंग्वेज में पेपर होता है। सब्जेक्ट की बात करें तो बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री इसमें पूछी जाती है क्लास ट्वेल्थ से। एन सी ई आर टी। अब बात करते हैं क्वेश्चन की। कुल क्वेश्चन दो टू हंड्रेड यानी दो सौ क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, 200 मार्क्स के, और कोई भी नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती है, यानी कि पूरे क्वेश्चन आपको करके आने हैं। एग्जाम सेंटर की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश यूपी की यूनिवर्सिटी है, तो यूपी लखनऊ में इसका हर बार एग्जाम सेंटर आता है। तो चलिए आगे बात करते हैं इस एग्ज़ाम को कौन-कौन दे सकता है इसके बारे में। ट्वेल्थ पास होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश के, जबकि ट्वेल्थ में आपके एस सी एस टी वालों के 40%, जबकि अदर कैटेगरी के 45% और एज लिमिट होती है 17 ईयर। तो स्टूडेंट हमने ये बात कर ली कि किस प्रकार का पेपर आता है और कब इसकी एग्ज़ाम होगी। इसका PDF लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं कि सर इसकी तैयारी किस प्रकार करें, तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। स्टूडेंट इसमें ऑल इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो सभी स्टेटों से जितने भी bsc nursing कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है इस, इस एग्जामिनेशन में ज़रूर आप हिस्सा लीजिए, क्योंकि ये काफ़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है, चाहे यूपी का हो, चाहे राजस्थान का हो, चाहे एमपी का हो, चाहे बिहार का हो। चलिए आगे बात करते हैं। काफ़ी स्टूडेंटों के डाउट आ रहे थे कि सर यहाँ क्या एग्ज़ाम यानी कि काउंसलिंग के आधार पर किस प्रकार एडमिशन होगा, एग्ज़ाम मोड क्या होगा, या इंट्रेंस एग्ज़ाम होगा या ट्वेल्थ के बेस पर होगा। तो स्टूडेंट एक बात क्लियर कर दी, यहाँ पर ट्वेल्थ के बेस पर एडमिशन नहीं होगा, मेरिट लिस्ट के आधार पर एडमिशन नहीं होगा, यहाँ पर केवल इंट्रेंस एग्ज़ाम होगा जो kgmu के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता। काफ़ी स्टूडेंटों का यह भी डाउट था कि सर यहाँ नीट के थ्रू होगा क्या, नीट के थ्रू यहाँ पर कोई भी एडमिशन नहीं होगा, इसके बारे में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया वेबसाइट पर। तो यहाँ पर पूरे चांस है इंट्रेंस एग्ज़ाम हो, लगभग आपके अक्टूबर में एंट्रेंस एग्ज़ाम होने की यहाँ पर पूरी पूरी संभावना है। तो जब भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई होना शुरू होंगे तो आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब बात करते हैं तैयारी की, किस प्रकार तैयारी करनी है आपको। स्टूडेंट, सबसे पहले आपको यूट्यूब पर जाना है। यूट्यूब पर जाने के बाद में हमारे चैनल का शो इस प्रकार आपके सामने शो हो रहा होगा। उसके पश्चात आपको प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाना है। प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाने के पास ऑनलाइन क्लासेज में आपको एंट्री करनी है। यहाँ पर प्रत्येक एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करवाई जाती है, चाहे वो एमपी हो, यूपी हो, राजस्थान हो, बिहार हो, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो, यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पर रेगुलर करवाए जा रहे हैं। आप इसमें पार्टिसिपेट ले सकते हो। काफ़ी क्वेश्चन है जो इनमें से पूछे मैच हो जाते हैं। काफ़ी स्टूडेंट इसका लाभ ले रखे हैं। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हो तैयारी के लिए। अब आगे बात करते हैं कि kgmu में कुल नर्सिंग कॉलेज कितनी है और कुल सीट कितनी है। तो आपको बता दें kgmu में कुल सेवन नर्सिंग कॉलेज है और कुल कितनी सीट है, तीन सौ अस्सी सीट। इसका हम पीडीएफ भी आपको दिखा देते हैं। चलिए कौन कौन सी कॉलेज है, ये देखिए हमारी पीडीएफ फाइल ओपन हो चुकी है और आपके सामने kgmu की ऑल नर्सिंग कॉलेज की लिस्ट आ चुकी है। कौन कौन सी लिस्ट, इसमें कौन कौन सी कॉलेज शामिल है, चलिए रीड कर लेते हैं कौन कौन सी गवर्नमेंट है। सबसे पहली कॉलेज है kgmu college of nursing. इसमें यह बिल्कुल गवर्नमेंट है, सिर्फ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें स्टडी करवाई जाती है, बिल्कुल जीरो फीस होगी। इसमें कुल सौ सीट है, तो आपका एम्स रहना चाहिए, इसमें आपको कम से कम नंबर लाना चाहिए। सेकंड है विवेकानंद कॉलेज ऑफ नर्सिंग, इसमें फिफ्टी सीट्स है। थर्ड है शारदा कॉलेज ऑफ लखनऊ, इसमें सिक्सटी सीट है। तो इस प्रकार से कुल सात कॉलेज हैं। इसमें लास्ट कॉलेज है बीसीएम कॉलेज ऑफ नर्सिंग, तो इसमें कुल फोर्टी सीट है। तो कुल सीटों की बात करें टोटल, तो यहाँ पर तीन सौ अस्सी सीट है। तो इसमें यदि किसी स्टूडेंट का इसमें सिलेक्शन हो गया ना, तो उसको गवर्नमेंट जॉब की जो गारंटी है वो श्योर है। स्टूडेंट यहाँ पर आपको कोशिश करनी है एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करके यहाँ से आपका ड्रीम होना चाहिए bsc nursing करने का। अप्लीकेशन रही बात एप्लीकेशन फॉर्म की तैयारी की, तो हम तैयारी हम करवा ही रहे हैं। एप्लीकेशन फॉर्म जब भी निकलेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखना। न केवल kgmu बल्कि R U H S Rajasthan हो, चाहे यूपी हो, चाहे बिहार हो, हर जगह आपको सबसे पहले यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलेगा इसी चैनल पर। जब भी फॉर्म होना अप्लाई होना शुरू होंगे तो सबसे पहले आपको बेल आइकन प्रेस करके रखना है चैनल को। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले नए वीडियो में। धन्यवाद स्टूडेंट।